नमस्कार दोस्तों, वर्ल्ड कप में इंग्लैंड के टीम को बुरी तरह से हराने के बाद अब श्रीलंका के खिलाफ होने वाले अगले मुकाबले के लिए भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा ने खतरनाक प्लेइंग 11 का ऐलान कर दिया है। जी हां दोस्तों, इंग्लैंड के खिलाफ मिली शानदार जीत के बाद अब भारतीय टीम सेमीफाइनल में पहुंच गई है और सेमीफाइनल से पहले श्रीलंका के खिलाफ होने वाले मुकाबले के लिए भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा ने भारतीय टीम की प्लेइंग 11 में बड़ा बदलाव कर दिया है। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं कि टीम के कप्तान रोहित शर्मा ने श्रीलंका के खिलाफ किन खिलाड़ियों को प्लेइंग 11 में शामिल किया है और किन खिलाड़ियों को प्लेइंग 11 से बाहर बैठाया है, सब कुछ डिटेल के साथ बताएंगे इस वीडियो में। आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि भारतीय टीम इस बार वर्ल्ड कप का ये खिताब अपने नाम करे तो इस वीडियो को दिल से एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों, आपको बता दें कि भारत और श्रीलंका के खिलाफ होने वाले ये महामुकाबला 2 नवंबर को मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में दोपहर 2 बजे से खेला जाएगा। वहीं दोस्तों, इससे पहले भारत और इंग्लैंड के बीच खेले गए मुकाबले की बात करें तो भारतीय टीम ने अंग्रेजों से पूरा लगान वसूल करते हुए उसे बुरी तरह कुचल कर रख दिया। भारत की टीम इंग्लैंड के टीम को 100 रनों की बड़ी अंतर से हरा दिया। इस मुकाबले में भारतीय टीम के बल्लेबाजी पूरी तरह से फ्लॉप रही, लेकिन गेंदबाजों ने भारतीय टीम को शानदार वापसी कराते हुए जीत दिला दी। भारतीय टीम की तरफ से सबसे ज्यादा रन रोहित शर्मा ने बनाए। रोहित शर्मा ने सत्तासी रनों की शानदार पारी खेली। इसी के साथ भारतीय टीम 9 विकेट के नुकसान पर दो सौ उनतीस रन बनाए। वहीं भारतीय टीम के दो सौ उनतीस रनों का लक्ष्य का पीछा करने उतरी इंग्लैंड के टीम एक सौ उनतीस रनों पर सिमट गई। जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद शमी ने अपना कहर बरपाया और वे इंग्लैंड के टीम को चौंतीस ओवर में ही ढेर कर दिया। पिछले मैच में न्यूजीलैंड के खिलाफ पांच विकेट लेकर कहर बरपाने वाले शमी ने इस मैच में इंग्लैंड के खिलाफ भी अपना कहर बरपाना जारी रखा और चार विकेट झटक डाले। वहीं उनका साथ जसप्रीत बुमराह ने तीन विकेट अपने नाम किया। दोस्तों, भारतीय टीम ने world cup 2023 में अब तक सभी मुकाबला में शानदार प्रदर्शन करता हुआ अपने छह मैचों में जीत हासिल किया है और वह पॉइंट टेबल में पहले स्थान पर भी कब्जा कर लिया है। भारतीय टीम के सभी खिलाड़ी ने शानदार प्रदर्शन किए हैं। भारतीय टीम किसी भी एक खिलाड़ी पर निर्भर नहीं है। वर्ल्ड कप में अब तक छह मैचों में अलग अलग बल्लेबाजों ने रन बनाए हैं और अलग अलग गेंदबाजों ने विकेट चटकाए हैं। भारतीय टीम के सभी खिलाड़ी शानदार प्रदर्शन कर रहे हैं और अब तो श्रीलंका के टीम को धूल चटाने के लिए भारतीय टीम के सभी ग्यारह भूखे शेर तैयार हो चुके हैं। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं कि कप्तान रोहित शर्मा ने श्रीलंका के खिलाफ अपने किन खतरनाक खिलाड़ी को प्लेइंग 11 में मौका दिया है। इस मुकाबला में ओपनिंग जोड़ी की बात किया जाए तो कप्तान रोहित शर्मा और शुभमन गिल एक बार फिर से पारी की शुरुआत करते नजर आएंगे। हालांकि पिछले मुकाबला में शुभमन गिल का प्रदर्शन कुछ खास नहीं रहा। वह जिस तरह की बल्लेबाजी के लिए जाने जाते हैं वे उस तरह की बल्लेबाजी नहीं कर पा रहे हैं। पिछले मैच में इंग्लैंड के खिलाफ वे बहुत ही दबाव में खेलते हुए दिखाई दिए और वह तेरह गेंदों में सिर्फ नौ रन बनाकर पवेलियन लौट गए। हालांकि शुभमन गिल खतरनाक बल्लेबाज हैं, वे कभी भी पलटवार करके अपने फॉर्म में लौट सकते हैं। शुभमन गिल बड़ी बड़ी पारियों खेलने के लिए जाने जाते हैं, उनके पास बड़े बड़े शॉट लगाने का काबिल भी है।
और अब उम्मीद करते हैं कि शुभमन गिल श्रीलंका के खिलाफ होने वाले मुकाबले में अपना पिछला मैच के कड़वी यादों को भूलकर अब अच्छी पारी ज़रूर खेलना चाहेंगे। वहीं कप्तान rohit sharma हर मुकाबले में रन बना रहे हैं, वे रुकने का नाम ही नहीं ले रहे हैं और अपने खूंखार अंदाज में बल्लेबाजी कर रहे हैं। दोस्तों, rohit sharma विस्फोटक अंदाज में बैटिंग करते हुए टीम को शानदार शुरुआत दिलाने के लिए जाने जाते हैं और वे वैसे करने में कामयाब भी हो रहे हैं। rohit sharma पिछले मुकाबला में इंग्लैंड के खिलाफ सतासी रनों की शानदार पारी खेली और वर्ल्ड कप में rohit sharma सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं। और अब उम्मीद करते हैं कि rohit sharma भी श्रीलंका के खिलाफ होने वाले मुकाबले के लिए अपने विस्फोटक अंदाज में बल्लेबाजी करना जारी रखेंगे। वहीं दोस्तों, तीसरे नंबर पर दुनिया का सबसे खतरनाक बल्लेबाज विराट कोहली बल्लेबाजी करते हुए नज़र आएँगे। विराट कोहली वर्ल्ड कप में बहुत ही शानदार लय में नज़र आ रहे हैं। हालाँकि पिछले मुकाबला में इंग्लैंड के खिलाफ वे ज़ीरो रन पर आउट हो गए थे, लेकिन विराट कोहली पिछला हर मैच में रन बनाए हैं और भारतीय टीम को जीत दिलाने में अपने अहम भूमिका निभाई थी। और अब उम्मीद करते हैं कि श्रीलंका के खिलाफ होने वाले मुकाबले में विराट कोहली के बल्ले से एक तूफानी शतक देखने को मिलेगा। उसके बाद नंबर चार पर कप्तान rohit sharma ने बड़ा बदलाव कर दिया है। वे श्रेयस अय्यर की जगह के राहुल को मौका दिए हैं और श्रेयस अय्यर को प्लेइंग इलेवन से बाहर कर दिया है। दोस्तों, श्रेयस अय्यर कुछ समय से बहुत ही फ्लॉप साबित हुए हैं। श्रेयस अय्यर को बार बार मौका मिल रहे हैं, लेकिन उनके बल्ले से रन नहीं आ रहे हैं, इसलिए कप्तान rohit sharma ने श्रेयस अय्यर को प्लेइंग इलेवन से बाहर का रास्ता दिखा दिया है। वहीं दोस्तों, के राहुल शानदार फॉर्म में चल रहे हैं और हर मैच में रन देखने को मिल रहा है। के राहुल एक ऐसे बल्लेबाज हैं जो मैच के कंडीशन के हिसाब से बल्लेबाजी करना जानते हैं। वे भारतीय पारी को संभाल सकते हैं और जरूरत पड़ने पर बड़े बड़े शॉट भी लगाकर रन रेट को मेंटेन कर सकते हैं। वहीं दोस्तों, नंबर पाँच पर कप्तान rohit sharma ने सूर्य कुमार यादव को मौका दिए हैं। दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि सूर्य कुमार यादव बहुत ही विस्फोटक बल्लेबाज हैं। वे अपने विस्फोटक पारी खेलने के लिए जाने जाते हैं, लेकिन पिछले मुकाबला में इंग्लैंड के खिलाफ उन्होंने दबाव में उनचास रनों की पारी खेलकर यह बता दिया कि वे मैच के परिस्थितियों के अनुसार बल्लेबाजी कर सकते हैं और मिडिल ऑर्डर में आकर शानदार बल्लेबाजी करते हुए गेंदबाजों की धज्जियां उड़ा सकते हैं। सूर्य कुमार यादव ने भारतीय टीम को मुश्किल परिस्थितियों से निकालते हुए उनचास रनों की शानदार पारी खेली और अब सूर्य कुमार यादव श्रीलंका के खिलाफ होने वाले मुकाबले में भी अपना जलवा बिखेरते नजर आएंगे। उसके बाद नंबर छह पर हार्दिक पांड्या वापसी करते हुए नजर आएंगे। दोस्तों, रिपोर्ट के अनुसार हार्दिक पांड्या चोट से पूरी तरह से रिकवर हो गए हैं। हार्दिक पांड्या के गैर मौजूदगी में भारतीय टीम को तेज गेंदबाज की कमी महसूस हो रही थी। दोस्तों, हार्दिक पांड्या भारतीय टीम के लिए एक शानदार खिलाड़ी हैं जो खतरनाक बल्लेबाजी के साथ साथ पूरा दस ओवर की तेज गेंदबाजी कर सकते हैं, जिससे भारतीय टीम पूरी तरह से संतुलन में नजर आती है। इसी कारण हार्दिक पांड्या का भारतीय टीम के प्लेइंग इलेवन में शामिल होना बेहद ही जरूरी है, जो कि अब लगातार छठवें नंबर पर खेलते नजर आने वाले हैं। वहीं नंबर सात पर कप्तान rohit sharma ने ऑलराउंडर रविंद्र जडेजा को प्लेइंग इलेवन में मौका दिया है।
दोस्तों, रविंद्र जडेजा वर्ल्ड कप में अब तक हर मैच में विकेट चटकाए हैं, इसीलिए रविंद्र जडेजा लगातार खेलते हुए नजर आने वाले हैं। वहीं रविंद्र जडेजा पिछले मुकाबला में इंग्लैंड के खिलाफ बहुत ही किफायती गेंदबाजी करते हुए सात ऊपर की गेंदबाजी में सिर्फ 16 रन देकर एक विकेट झटके थे। हालांकि रविंद्र जडेजा इंग्लैंड के खिलाफ बल्लेबाजी करने का भी मौका मिला था, लेकिन अपने बल्ले से कुछ खास कमाल नहीं कर पाए। और अब उम्मीद करते हैं कि श्रीलंका के खिलाफ रविंद्र जडेजा अपना प्रदर्शन से भारतीय टीम को जीत दिलाने में अपनी अहम भूमिका निभाते नजर आएंगे। वहीं नंबर आठ पर कप्तान रोहित शर्मा ने शार्दुल ठाकुर को प्लेइंग इलेवन में शामिल कर लिया है। दोस्तों, इंग्लैंड के खिलाफ पिछले मुकाबले में नंबर आठ के बल्लेबाजी की कमी महसूस हुई थी। पिछले मुकाबला में इंग्लैंड के खिलाफ लास्ट के ओवरों में सूर्य कुमार यादव का साथ देने के लिए कोई भी बल्लेबाज नहीं था, जिसे सूर्य कुमार यादव की स्ट्राइक रोटेट करने में बहुत ही दिक्कत आ रही थी। इसी को देखते हुए कप्तान रोहित शर्मा ने श्रीलंका के खिलाफ होने वाले मुकाबले में शार्दुल ठाकुर को प्लेइंग इलेवन में मौका दिए हैं। दोस्तों, शार्दुल ठाकुर पूरे दस ओवर की गेंदबाजी के साथ साथ शानदार बल्लेबाजी कर सकते हैं, इसलिए अब नंबर आठ पर शार्दुल ठाकुर खेलते नजर आएंगे। उसके बाद नंबर नौ पर कुलदीप यादव को प्लेइंग इलेवन में शामिल किया गया है। दोस्तों, कुलदीप यादव अभी शानदार फॉर्म में चल रहे हैं और खतरनाक गेंदबाजी कर रहे हैं। कुलदीप यादव अपने खतरनाक स्पिन होते हुए गेंद से कहर बरपा रहे हैं। पिछले मुकाबला में इंग्लैंड के खिलाफ कुलदीप यादव ने इंग्लैंड के कप्तान जोस बटलर को खतरनाक अंदाज में बोल्ड कर दिए थे। कुलदीप यादव की गेंदबाजी को समझ ही नहीं पाया। कुलदीप यादव चाइनामैन गेंदबाज है, जिनके गेंदों का समझ पाना बल्लेबाजों के लिए थोड़ा मुश्किल होता है। और अब श्रीलंका के खिलाफ कुलदीप यादव अपना कहर बरपाते हुए नजर आने वाले हैं। वहीं दसवें और ग्यारहवें नंबर पर मोहम्मद शमी और जसप्रीत बुमराह की जोड़ी खेलते हुए नजर आने वाले हैं। श्रीलंका के खिलाफ होने वाले मुकाबले में कप्तान रोहित शर्मा ने टीम से मोहम्मद सिराज को प्लेइंग इलेवन से बाहर का रास्ता दिखा दिया है, क्योंकि दोस्तों मोहम्मद सिराज कुछ खास कमाल नहीं कर पा रहे थे। वहीं जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद शमी अपने गेंदबाजी से कहर उठा रहे थे। पिछले मुकाबला में इंग्लैंड के खिलाफ मोहम्मद शमी और जसप्रीत बुमराह मिलकर सात विकेट झटके थे। और अब देखना होगा कि श्रीलंका के खिलाफ होने वाले मुकाबले में ये जोड़ी किस तरह की कमाल कर पाती है।